नमस्कार दोस्तों, आज से पांच महीने पहले anju pakistan गई थी और नसरुल्लाह के प्यार में गई थी और पांच महीने बाद अंजू भारत वापस आती है और तमाम लोग इस बात को लेकर कहने लगते हैं कि अंजू कहीं ना कहीं पाकिस्तान की एजेंट बनकर भारत आई है। तमाम लोगों का कहना है कि नसरुल्लाह ने प्यार प्यार तो किया था, लेकिन अब नसरुल्लाह उनको लात मारकर भारत भगा दिया है। तमाम लोग जितनी मुंहे उतनी बात की जा रही है और इस पूरे मुद्दा पर बात करने के लिए हमारे साथ हाई कोर्ट के senior advocate S K Mishra sir हैं। सबसे पहले सर स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, जिस तरह से देखा जा रहा है अंजू नसरुल्लाह के प्यार में पाकिस्तान गई थी, लेकिन अभी पांच महीने बाद वापस आ गई है और कह रही है कि हम पुत्र मोह में वापस आए हैं, लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि पाकिस्तान का एजेंट बनकर आई है। आप कैसे देख रहे हैं सर?
तो इस बड़ा सिंपल सा बात है, अगर कोई महिला भारत से बाहर घूमने जाती है और फिर वो वहां से एक सर्टेन पीरियड के बाद जब तक उसकी वीजा का टाइम रहता है लौट के चली आती है, तो इसमें इसमें अपराध कहाँ है?
अच्छा,
वो घूमने गई, घूमने चली, बहुत सारी महिलाएं आती है यहाँ पर है, जितनी महिलाएं हैं।
अच्छा सर, वो एक महीने के टूरिस्ट वीजा पे पाकिस्तान जाती है और पांच महीने बाद वापस आती है।
उसका एक्सटेंशन हुआ था वीजा का वहां पे, आईएसआई वालों ने उसका एक्सटेंशन कराया था और यही एक शक का कारण बनता है कि जब आईएसआई का इंटरफेरेंस है तो मे बी उसका एजेंट हो ये, या उसको ट्रेंड किया गया हो, या कोई कॉन्स्पिरेसी में भेजा गया हो, ये दूसरी बात है।
अच्छा, अच्छा, हम्म, हम्म, हम्म,
ये जा, ये जांच का विषय है, इस पर इन्वेस्टिगेशन होगा और
अच्छा, मतलब आपका मानना है कि उसका जांच अच्छे से होना चाहिए।
नहीं हो, ये तो होगा ही होगा।
हम्म,
अगर वो अच्छे से या खराब से जांच तो होगा ही उसका।
अच्छा,
बीएसएफ वालों ने उससे क्वेरी किया, लेकिन वो जवाब देने में असक्षम थी कि हमको हेडेक हो रहा है इसलिए हम जवाब नहीं देंगे, वो बच गई।
अच्छा, हम्म, हम्म।
लेकिन इस बचने से उनको पेश नहीं होना होगा ऐसा थोड़ी है।
सर, कुछ दिनों पहले सीमा भी आई थी और सीमा आई तो पूरे भारत के मीडिया को बहुत ही अच्छे वे में पेश की और उसका साफ कहना था कि जिस तरह से जांच करना है, जो पूछना है पूछिए, लेकिन कहीं ना कहीं अंजू जो आई है एयरपोर्ट से ही मीडिया सवाल हो चाहे किस कोई भी सवाल कर रहा हो, बचते नजर आ रही है सर।
हमारे जब वो आज साढ़े तीन बजे इंडिया अभी आई अटारी में, वहां मीडिया वालों ने जो भी जो भी वहां पर क्वेश्चन किया उससे, उसने सिंपल एक लाइन कहा कि हमको हेडेक हो रहा है, वो निकल गई वहां से।
हम्म, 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 अच्छा,
लेकिन ये हेडेक हो रहा है तो जांच एजेंसी आपसे कोई सवाल नहीं करेगी, ये कहाँ तय है?
हम्म,
जो जांच एजेंसी भारत सरकार की है वो अंजू को अपने घेरे में लेगी और कई जांच उन पर होंगी और क्वेश्चनर होंगे और उनको ये संपुष्ट करना होगा कि वो जैसे गई थी वैसी लौट के आई है।
हम्म, हम्म, हम्म,
अब उनका जो मकसद क्या है, देखिए, अंजू के पाकिस्तान जाने, नसरुल्लाह से मिलना, पख्तूनी बनना और वहां जाके पांच महीना बिताना, इससे कानूनी तौर पे कोई अपराध नहीं हुआ है, लेकिन सामाजिक तौर पे अपराधी है वो।
हम्म, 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 हाँ, हम्म,
अब वो अपराधी क्या है, उसने एक पति की मर्यादा, एक घर के सीमा को पार की, उसके अलावा बच्चों का जो था वो फ्यूचर वो खत्म कर दी, एक बाप का जो था अपना इम्तिहान वो खत्म कर दी, वो जो बाप का अपना प्रतिष्ठा था वो खत्म समाज में हो गया।
हम्म, मातृत्व, बिल्कुल।
तो दोनों घर को इसने बर्बाद कर दिया।
और ऊपर से गई तो उस मुल्क में गई जो कहीं ना कहीं भारत का सबसे बड़ा दुश्मन कहा जाता है।
अगर वो इंग्लैंड चले गई तो क्या होता? मान लीजिए अगर नसरुल्लाह के अलावा कोई इंग्लैंड का आदमी होता और ये सब कुछ छोड़ के इंग्लैंड चले गई होती, शादी कर लेती उससे।
उतना बुरा नहीं लगता किसी को। हाँ। तो कहीं ना कहीं उतना बुरा नहीं लगता जितना पाकिस्तान जाने से लग रहा है सर।
ये तो हमारी मानसिकता है कि हम पाकिस्तान से इतना नफरत करते हैं।
हाँ। और हो भी क्यों ना, कहीं ना कहीं पाकिस्तान हमारे जवानों के साथ या हमारे देश के साथ जिस तरह से व्यवहार रखता है सर, कहीं ना कहीं हमारी लड़कियां जब पाकिस्तान जाएंगी तो कहीं ना कहीं हमारे देश में जो आर्मी जवान है या हमारे देश के जो नागरिक हैं, कहीं ना कहीं एक मानसिक रूप से वो लोग बुरा लगता है सर उनको।
नहीं, बिल्कुल सही बात है। तो ये मानसिकता हमारी है ना, इसमें कानून कहीं नहीं आता है।
बिल्कुल। हाँ।
पाकिस्तानियों से आप नफरत करते हैं, वो नफरत करते हैं हिंदुस्तानियों से, आप करते हैं पाकिस्तानियों से।
लेकिन अंजू को तो ऐसा नहीं करना चाहिए।
तो ये यहाँ के लोगों की मानसिकता कैसे बदल सकता है?
हम्म।
इस पर न्यायालय कुछ नहीं कर सकता है।
हम्म।
अभी हम लोग को ये बात करना है कि न्यायिक तौर पे इसका क्या हो सकता है, सामाजिक पहलू क्या है इसका।
हम्म।
सामाजिक पहलू इसका बहुत खराब असर होगा कि इससे हमारे यहाँ जो और भी महिलाएं हैं वो इंस्पायर होंगी और फेसबुक और व्हाट्सएप से दोस्ती उनकी होगी, कल वो भी चल देंगी यहाँ से।
हम्म। बिल्कुल।
अगर इस पे कोई कार्रवाई नहीं की गई या अगर हमारा बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स इनको छोड़ दे रहा है या अगर इमिग्रेशन रूल में कोई संशोधन नहीं किया गया तो कल को गए ये खतरा पैदा हो सकता है हमारे समाज के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
है
अच्छा सर, ज- नसरुल्लाह से जब पूछा गया, जब अंजू के पति नसरुल्लाह से पूछा गया कि पाकिस्तान से हिंदुस्तान आपने अंजू को क्यों भेज दिया, तो उनका कहना है कि हम मेरे मर्जी से वो नहीं गई है, खुद के मर्जी से गई है।
नहीं, उसने ये बड़ा स्पष्ट कहा था कि वो अपने बच्चों से मिलने गई हैं और मिल के वापस चली आएंगी।
हम्म। हम्म।
तो ये अगर निकाह कर ली है वहां, मतलब शादी कर ली है पाकिस्तान में, तो ये ऑफेंस है।
हम्म। हम्म।
बिना तलाक के आप शादी नहीं कर सकते हैं।
ऑफेंस है। अच्छा।
बाइगैमी का प्रिंसिपल हमारे यहाँ नहीं है।
हम्म।
दूसरी बात कि अगर वहां जाके आईएसआई ज्वाइन कर ली हो या कोई इस तरह खुफिया काम कर रही है, भारत के खिलाफ कोई साजिश कर रही है, तो ये ऑफेंस है, इसकी जांच होगी।
हम्म। हम्म। है जिस तरह से अंजू ने अरविंद को बिना तलाक किए नसरुल्लाह से शादी कर दिया पाकिस्तान जाकर, तो इसमें भारतीय अ, अ, हिंदू मैरिज एक्ट के तहत कितने दिनों की सजा है सर?
हिंदू मैरिज है, हिंदू पनिशमेंट है इसमें, फाइनेंशियल पनिशमेंट भी है, तीन साल का जेल भी इनको हो सकता है।
अच्छा।
तो ये तो डिपेंड करता है कंडीशन क्या है, लेकिन अभी तक ये मसला यहाँ नहीं आ रहा है, क्योंकि आपके पास या भारत के पास या अरविंद के पास, उसके पति के पास, उसके पिता के पास शादी और निकाह का कोई प्रमाण नहीं है।
हम्म। हम्म।
सिर्फ ये सुन रहे हैं कि वो कर लिए हैं।
लेकिन प्री वेड-, वेडिंग शूट का जो फोटो है वो तो सोशल मीडिया पे आ गया।
भाई वो तो मेरा भी प्री वेडिंग का रखा हुआ है मालिनी के साथ, तो आप किस कर दीजिएगा हम पर।
हम्म। हम्म।
प्री वेडिंग और वेडिंग में फर्क होता है, ठीक है।
हम्म।
बड़ी बात यह होती है कि शादी का कोई वीडियो आप दिखा दीजिए, निकाह हुआ हो कोई वीडियो दिखा दीजिए, कहीं कोई बारात लगी हो वीडियो दिखा दीजिए, ऐसा कहीं कोई साक्ष्य नहीं है। सिर्फ ये लोग बोल रहे हैं, हो सकता है ये प्रेशराइज कर रहे हो अपनी फैमिली को, अंजू ने बहुत बड़ी गलती की है, दोनों परिवारों की मौत हो गई और ये बच्चे ताउम्र अपने माँ का नाम नहीं ले पाएंगे।
हम्म।
अब अगर वो कहीं भी लेंगे स्कूल कॉलेज, हम लोग हिंदू है ना भाई, सनातनियों में जहां वो बच्चे अपनी माँ का, माँ को याद करेंगे तो गाली ही निकलेगा उनको अपने मुंह से कि मेरी माँ हमको छोड़ के एक मुसलमान के यहाँ चली गई थी, विदेश चली गई थी, वहां पर भाग गई थी छोड़ के हम लोग को, ये आएगा उसमें।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये, ये
सर अंजू का कहना है कि जिस तरह से हम गए वहां पर और जिस तरह से मेरा स्वागत हुआ वहां पर, लोग कहते हैं कि पठान ऐसे होते हैं वैसे होते हैं, कहीं ना कहीं वहां हमारा स्वागत जिस तरह से शाहरुख सलमान फेल हैं उस तरह के पठान वहां पाकिस्तान में हैं सर।
बात सही है। आप अपने भारत के इतिहास को देख लीजिए, जितने राजा आपके हुए हैं सेनापति सबके पठान हुए हैं।
हम्म। अच्छा।
आप अब्दुल कलाम को काहे भूल जा रहे हैं? आपके यहाँ प्रेसिडेंट थे, पहले नागरिक थे वो, क्या मुसलमान नहीं थे क्या वो?
हम्म, बिल्कुल थे, बिल्कुल थे।
आप देखिए हमारे जितने और भी असदुल्ला खान हमारे यहाँ थे, उनसे बड़ा भक्त कौन हुआ, देशभक्त कौन हुआ?
हम्म,
ऐसे बहुत सारे मुस्लिम हैं जो हमारे लिए काम किए, देश के लिए काम किए, देशभक्ति में काम किए। तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि पठान वो गद्दार होते हैं या पठान बेकार होते हैं।
इसका मतलब हम पाकिस्तान के पठानों के बड़ाई करने लगेंगे सर।
ये कहाँ कह रहे हैं कि आप तारीफ, अगर कोई पठान या कोई ऐसा कोई हिंदू भी अगर कोई ब्राह्मणी अगर मान लीजिए ऐसा काम करता है तो गाली नहीं देते यहाँ पर क्या?
हाँ। हम्म, हम्म,
आप खूब देते हैं गाली, आप गाली दे रहे हैं पाकिस्तानी पठान को, दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपके पास एक पुख्ता सबूत होना चाहिए।
बिल्कुल देते हैं।
न्यायिक प्रक्रिया में आने के लिए साक्ष्य चाहिए हम लोग को।
साक्ष्य के वजह से अंजू बच रही है।
अभी तक अंजू के पास, अंजू के खिलाफ कोई साक्ष्य नहीं है, इसलिए न्यायिक प्रक्रिया ये कहीं दोषी नहीं है वो। हाँ, सामाजिक दोषी है जो किसी समाज में अपराध किया है, या अपरा-, सामाजिक अपराधी है, इसके लिए कानून में कोई सजा नहीं है।
हम्म, तो मीडिया से इतना बच क्यों रही है सर?
भाई जवाब दे नहीं पा रही है वो।
हम्म,
आप जब पहली बार चोरी किए थे पिताजी के पॉकेट से, आप जब पहली बार चोरी किए थे पिताजी के पॉकेट से निकाले थे पैसा, तो आप बोले थे क्या निकाल लिए हैं हम, तो ये तो कॉमन चीज बात है।
मतलब चोर के दाढ़ी में तिनका है कहीं ना कहीं। अच्छा अच्छा सर, अंजू का कहना है कि हम पाकिस्तान से पुत्र मोह में भारत आ गए हैं, लेकिन जब मीडिया वाले पूछते हैं कि क्या आप अपने पिता से मिलेंगी, तो उनका कहना है कि नहीं मिलेंगे। अब
भाई पिता रिफ्यूज कर चुका है कि वो मेरी बेटी नहीं है, मेरी बेटी मर गई, जिस दिन वो यहाँ से गई उस दिन ही मर गई, कोई संबंध मेरा उससे नहीं है, तो किससे मिलने जाएगी? पति कहता है कि हम उसको मिलेंगे नहीं, उससे रखेंगे, उससे बात नहीं करेंगे, तो कहाँ जाएगी वो? उसकी बेटी कह रही है, बड़ी बेटी उसकी है, वो कह रही है कि अपनी माँ से नहीं मिलेंगे हम। जो बेटी कल को गए माँ के फेवर में पिताजी को बोलती थी, अब वो पिताजी के फेवर में माँ को बोल रही है, क्योंकि माँ ऐसा गुनाह की है कि उस समाज में, उस गली, उस मोहल्ले, उस घर में कभी जा नहीं सकती है, वो अपना मुंह दिखा नहीं सकती है वहां पर, वो इतनी बड़ी गलती की है, ऐसे किस मुंह से जाएगी वो? और अगर वो समाज में फिर उस घर में जा रही है तो क्या जाने के लायक है महिला वो? क्या बोलेगी वहां पर वो? जब हमारे, हमारा हिंदू समाज, हमारा सनातनी जो है, भगवान राम जब सीता को नहीं बख्शे और सीता को अग्नि परीक्षा देना पड़ा, तो ये किस खेत की मूली है फिर? हम लोग
जाकर कहेगी कि हम पाकिस्तान से नसरुल्लाह से निकाह कर कर आए हैं।
तो भाई ठीक है, आप करके आए हैं, आप सबूत देंगे, जेल जाएंगे आप।
चलिए, तो बाकी सर का सुन रहे हैं कि हिंदू मैरिज एक्ट के अनुसार अगर अंजू नसरुल्लाह से निकाह कर ली होगी और इसका साक्ष्य अगर आ जाता है तो कहीं ना कहीं तीन साल की सजा भी अंजू को भुगतना पड़ सकता है।
पनिशमेंट होगा।
बाकी सर का साफ कहना है कि अंजू का जांच अच्छे ढंग से होना चाहिए और जो भी हो भी रहा है, और तमाम लोग भी ऐसा मान रहे हैं कि हमारे दुश्मन देश पाकिस्तान से आई है तो उस पर तो कड़ी निगरानी होना ही होना चाहिए। बाकी आप क्या कुछ सोच रहे हैं इस पूरे वीडियो के बारे में, अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर रखिएगा। आप देख रहे थे KABIL News। जय हिंद।